नमस्कार दोस्तों, Naukari Gyan यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज इस video में हम बात करेंगे रेलवे नोटिस के बारे में। ठीक है, आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने एक नोटिस जारी किया है। ठीक है, अगर आपकी फ़ी अभी तक Refund नहीं हुई है तो आपको कुछ काम करना होगा, कुछ प्रोसेस में चेंज किया गया है। ठीक है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस video को अंत तक देख लीजिए। ठीक है, ये video आपके काम आने वाला है अगर आपकी fee Refund नहीं हुई है तो। तो चलिए चलते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव Exam की तैयारी कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक Unacademy ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से Unacademy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और हमें वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो वहाँ पर आपकी जो हिस्ट्री की कॉन्सेप्चुअल क्लासेज हैं, हड़प्पा सभ्यता, ऋग्वैदिक काल, महाजनपद काल, दिल्ली सल्तनत से संबंधित जो भी video है वहाँ वहाँ वो वहाँ पर आपको उपलब्ध है। तो चलिए मैं आपको वो नोटिस दिखा देता हूँ जो कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है। ठीक है दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं, government of India, ministry of railway, railway recruitment board की तरफ से ये नोटिस जारी हुआ है। सी एन जीरो एक स्लैश दो हज़ार अठारह A L P on technician post के लिए ये है Refund ऑफ एग्जामिनेशन फी के रिगार्डिंग जो है ये नोटिस जारी किया गया है। ठीक है, railway recruitment board has initiated refund of examination fee to the candidates who had attended the first stage computer based test CBT for ALP technician against CEN zero एक स्लैश दो हज़ार अठारह। तो इसमें बताया है कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने जो है Refund का जो प्रोसेस है वो चालू कर दिया है। ठीक है, उन उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने फर्स्ट स्टेज सीबीटी एएलपी और टेक्नीशियन के लिए जो इसमें उस परीक्षा में बैठे थे। ठीक है, तो क्या है, during the refund process, refund process के समय it is notice that for some of the candidates the refund has failure due to incorrect bank details furnished by them such as wrong account number, wrong IFSC code of the bank branch, filling up customer ID in place of account number etc। तो इन्होंने क्या पाया कि Refund प्रोसेस के दौरान इन्होंने पाया कि कुछ कैंडिडेट्स का जो fee Refund प्रोसेस है वो फेल दिखा रहा है। किस वजह से? कि उनके या तो इनकरेक्ट बैंक डिटेल हैं, या फिर उनके आईएफएससी कोड गलत हैं, या फिर उनके अकाउंट नंबर गलत दिए गए हैं। ठीक है, ये चीज़ें जो रेलवे आरआरबी के सामने क्या है उन्हें फेस करनी पड़ी हैं, ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं। अब आगे दिया गया है candidates whose refund transaction has failed due to incorrect bank account details will be initiated regarding the failure of refund through SMS on सत्रह बारह दो हज़ार अठारह। तो इसमें बताया गया है जिन कैंडिडेट्स का जो Refund ट्रांजैक्शन फेल हुआ है उन्हें जो है आरआरबी की तरफ से मैसेज भी मिलेगा सत्रह बारह दो हज़ार अठारह को। ठीक है, to to facilitate these candidates to correct their bank account details A bank account rectification link will be provide on the official website of RRB which will be live from अठारह बारह दो हज़ार अठारह टू पच्चीस बारह दो हज़ार अठारह। तो इसमें बताया गया है कि जिन कैंडिडेट्स के जो रिफंड ट्रांजैक्शन फेल के अंतर्गत जो ये समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, तो इसके लिए आरआरबी ने एक मौका और दिया है उन कैंडिडेट्स के लिए कि वो लिंक जो एक्टिवेट होगा बैंक अकाउंट जो करेक्ट करने का, ठीक है, वो अट्ठारह बारह अट्ठारह दिसंबर 2018 से 25 दिसंबर 2018 तक वो लिंक एक्टिवेट रहेगा। वहाँ आप अपने जो है bank detail, IFSC code, bank branch name जो भी है, सारी जो अगर कुछ खामियां हैं तो आप उन्हें ठीक कर सकते हैं। Candidates are advised to make use of this final opportunity to correct the bank details to enable refund. तो इसमें बताया है कि ये आखिरी जो है प्रावधान है, यहाँ पर आप क्या है अपनी बैंक डिटेल्स वगैरह ठीक कर सकते हैं। While filling the bank account information please ensure that the bank account number and IFSC code enter are correct. तो आपको बताया गया है कि आप अकाउंट इन्फॉर्मेशन में क्या है आपका बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड बिल्कुल जांच के भरें, ठीक है। अब दिया गया है please note that this is the last opportunity and therefore you are advised to furnish correct details of bank account number and IFSC code once you submit the bank detail. Further editing of bank details is not permissible and RRB shall not be responsible for further failure of refund. तो इसमें बताया गया है कि ये जो आखिरी अपॉर्चुनिटी आप मौका आपको दिया गया है कि आप अपने bank account, account number, bank account detail, IFSC code, bank branch name जो भी है वो लास्ट मौका है आपके पास, आप उन्हें ठीक कर सकते हैं। इसके बाद आपको कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों ये जो है, ये जो नोटिस डाला गया है 12 दिसंबर 2018 को डाला गया है। इससे पहले हम इसके बारे में वीडियो बना चुके हैं, लेकिन होता क्या है कि यूट्यूब कई बार क्या है नोटिफिकेशन नहीं भेजता, तो वो नोटिफिकेशन आपको मिला नहीं, जिस वजह से क्या है ये वीडियो दोबारा से हमें बनानी पड़ी। वो वीडियो हम डिलीट कर चुके हैं और ये वीडियो हमने इसलिए ये बनाया है, ठीक है दोस्तों। मैं आपको एक बात और बता दूं कि हमने एक टेलीग्राम का ग्रुप बनाया है, वहाँ पर कॉम्पिटिटिव Exam की तैयारी करने वाले बहुत से कैंडिडेट्स जुड़े हुए हैं। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके वहाँ उन लोगों से बातचीत कर सकते हैं, आपके डाउट क्लियर कर सकते हैं। आप वहाँ में पर्सनली भी आपका अगर कोई क्यूरी है तो हमसे बातचीत कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।